जय भोलेनाथ की जय, श्री कारसदेव बाबा की। दोस्तों, हम आपके सामने लेकर आए हैं कारसदेव जन्म कथा का पार्ट छः। यदि आपने पिछले पार्ट नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उन्हें देख लें। साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। भगवान कारसदेव को भोलेनाथ ने दर्शन दिए, साथ ही गुरु मंत्र दिया। दोनों भाई घर आए और अपने माता पिता को पूरी बात बताई कि अब हम भगवान भोलेनाथ की आराधना करेंगे, आपका कोई काम नहीं करेंगे। दोनों भाइयों से माता पिता ने पूछा, भगवान भोलेनाथ कैसे थे? इस पर दोनों भाइयों ने उनके रूप का गुणगान किया और उनके रूप के बारे में विस्तृत बताने लगे। धीरे धीरे समय निकलता गया। एक दिन सूरपाल गांव में खेल रहे थे। वहीं पर राजा माना लोहार की पनिहारन, जो राज परिवार के लिए कुएं से पानी भरकर लाती थी, वह कुएं से पानी भर रही थी। सूरपाल को प्यास लगी, वह कुएं के पास पानी पीने गए और पनिहारनों से पानी पिलाने को कहा। पनिहारनों ने उन्हें पानी नहीं पिलाया। इस पर सूरपाल ने गुस्से में पनिहारनों के मटके फोड़ दिए। पनिहारनों वहां से चली और राजा माना लोहार से कहा, हम झांझ नगर में पानी नहीं अब भर सकते, क्योंकि सूरपाल ने हमारे सारे मटके तोड़ दिए और अब हम झांझ नगर से पानी भरने नहीं जाएंगे। माना लोहार ने कहा, हम उसके पिता राजू चंदीले से यह बातें कहते हैं, अगली बार से वो ऐसा नहीं करेगा। तब राजा माना लोहार ने सारी बात राजू चंदीले को बताई। इस पर राजू चंदीले ने कहा, मैं सूरपाल की पिटाई करूंगा और उसे अब कुएं पर नहीं जाने दूंगा। जब यह बात माता सोड़ा ने सुनी तो उन्होंने सूरपाल को अपने पास बुलाया और कहा, गढ़राजोर राज्य छोड़कर हम यहाँ वहाँ भटक रहे थे, तब हमें माना लोहार राजा ने शरण दी थी। अगली बार से ऐसा काम मत करना। यह बात सूरपाल ने मान ली। अब कारसदेव भी थोड़ा बड़े हो चुके थे। वो अपनी माँ से घोड़ा के लिए जिद करने लगे कि माँ, मुझे घोड़ा चाहिए। इस पर सोड़ा माँ ने कुम्हार से कहा, आप एक मिट्टी का घोड़ा मेरे बेटे को खेलने के लिए बना दीजिए। इस पर कुम्हार बोला, मैं घोड़ा बनाना नहीं जानता। इस पर कारसदेव बोले, बाबा आप बनाकर तो देखिए, घोड़ा आपके हाथ से बन जाएगा और आप भगवान भोलेनाथ का ध्यान करके घोड़ा बनाइए। जब कुम्हार अपने घर गया और उसने भगवान भोलेनाथ का सिमरन करके घोड़ा बनाना शुरू किया तो वह खुद आश्चर्यचकित हो गया। घोड़ा इतना सुंदर बना कि उसका मन भी यह मानने को तैयार नहीं था कि यह घोड़ा उसने अपने हाथों से बनाया।
भगवान कारसदेव उसके पास पहुंचे और कहा, घोड़ा बन गया। इस पर कुम्हार बोला, हाँ प्रभु बन गया। और उन्होंने भगवान कारसदेव को उस सुंदर घोड़े को सौंप दिया। भगवान कारसदेव सुंदर घोड़े को लेकर अपने घर आए और उसके साथ खेलते रहे। माँ और उसे घर के बाहर बांधकर माँ से बोले, उसके लिए घास, पानी और चारा डाल दीजिए। माँ ने बच्चे को खुश करने के लिए कह दिया, हाँ अभी डाल देंगे। तब और भगवान कारसदेव अपने पलंग पर जाकर सो गए। सूरपाल भाई वहीं पर थे। वो बोले, माँ क्या मिट्टी का घोड़ा भी घास फूस और पानी पी सकता है? इस पर माता ने कुछ जवाब नहीं दिया और बहन एलादी वहाँ आ गई। बोले, मैं का उस घोड़े को चारा देने के लिए जाती हूँ। और उन्होंने भगवान भोलेनाथ का स्मरण किया। भगवान कारसदेव पलंग में से ही मंद मंद मुस्कुराकर निद्रा में सो रहे थे। जैसे ही बहन एलादे घोड़े के पास पानी और चारा लेकर गई, वहाँ उन्होंने मिट्टी के घोड़े की जगह एक जीता जागता घोड़ा देखा। यह देखकर वो आश्चर्यचकित हो गई कि यह मिट्टी का घोड़ा कैसे एक जीता जागता घोड़े में परिवर्तित हो गया। उन्होंने भगवान भोलेनाथ का शुक्रिया अदा किया और उन्होंने सूरपाल को बुलाया। सूरपाल घोड़े को देखकर मंत्रमुग्ध हो गए। वह घोड़े पर बैठकर उसकी सवारी करना चाहते थे। उन्होंने घोड़े हिनहिनाते हुए घोड़े की लगाम पकड़ी। घोड़ा यहाँ से वहाँ जा रहा था, पर सूरपाल के हठ के आगे वह पराजित हो गया। उन्होंने घोड़े की कसकर लगाम पकड़ी और उसके ऊपर चढ़ गए और उसकी सवारी करने लगे। उन्होंने बहन एलादे से कहा कि कारसदेव को जगा देना कि वह घोड़े पर आकर उसकी सवारी कर सके। बहन एलादी घर पहुंची और उन्होंने अपनी सोड़ा माता से कहा कि भाई को जगा दीजिए, घोड़ा घोड़ा जीते जागते घोड़े में परिवर्तित हो चुका है, वह उसकी सवारी कर सकता है। माता सोड़ा ने कारसदेव को जगाया। कारसदेव जाग गए और वे वहां पहुंचे जहां पर घोड़ा उन्होंने बांधा था। जब उन्होंने घोड़े के ऊपर कारसदेव सूरपाल को देखा तो कारसदेव कारसदेव वहीं पर खड़े रहे और सूरपाल से बोले कि मैं अब इस घोड़े पर नहीं बैठूंगा, आप मुझसे बड़े हैं और मेरे बड़े भाई हैं, मैं आपकी मर्यादा को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता और अब मैं इस घोड़े की सवारी नहीं करूंगा। इस पर सूरपाल बोले, अब आप।
किसकी सवारी करोगे? इस पर कारसदेव भगवान ने अपने प्रिय भैंसे के ऊपर हाथ फेरा और उसके ऊपर चढ़ गए और बोले, अब मैं इसकी सवारी करूँगा। उन्होंने दोनों भाई साथ में सवारी करते थे और साथ ही युद्ध कला में भी कौशल होने लगे। दोनों ही युद्ध की शिक्षा भी लिया करते थे और भगवान भोलेनाथ की आराधना दिल से किया करते थे। भगवान भोलेनाथ उन पर बहुत ही प्रसन्न थे। भगवान कारसदेव हाथ में सेला लिए और भैंसे पर बैठे ऐसे लगते थे मानो कि यमराज साक्षात धरती पर संहार करने के लिए आ गए हों। साथ में सूरपाल भाई ऐसे लगते थे हाथ में बाना लिए जैसे कि लक्ष्मण भगवान राम की सेवा करने के लिए तत्पर हों। यदि दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं अगले पार्ट सेवन में। माना लोहार और कारसदेव भगवान की लड़ाई कब और क्यों हुई, किस बात को लेकर हुई थी, मिलते हैं अगले पार्ट में। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। जय भगवान भोलेनाथ की, जय श्री कारसदेव बाबा की।